एस एस राजामौली की फिल्म RRR के गाने नाटू नाटू को अब ऑस्कर के पिचानवे संस्करण में ओरिजिनल सॉन्ग की श्रेणी में नॉमिनेट कर लिया गया है। ऑस्कर के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से इसकी जानकारी दी गई है। कहा जा रहा है कि नाटू नाटू गानों ने लेडी गागा समेत कई के गानों को पीछे छोड़ा है। इंडियन सिनेमा के लिए एक बड़ा दिन है। बता दें, गाने का म्यूजिक एम एम किरवानी ने दिया है। ट्विटर पर अपने बयानों की वजह से विवादों में रहने वाली अभिनेत्री कंगना रनौत की ट्विटर पर वापसी हो गई है। बता दें, उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया था, लेकिन अब करीब 20 महीने बाद ट्विटर पर वो वापस आ चुकी हैं। सस्पेंशन के बाद फिर से सक्रिय हुए अपने ट्विटर अकाउंट से उन्होंने एक ट्वीट कर इस प्लेटफॉर्म पर लौटने की जानकारी दी है। कंगना ने ट्वीट कर कहा, सभी को नमस्कार, यहाँ लौटकर अच्छा लग रहा है। सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच चल रहे टकराव के बीच केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने मंगलवार को एक बयान देते हुए कहा कि हाई कोर्ट के जजों के रूप में तीन अधिवक्ताओं की नियुक्ति को लेकर सरकार ने जो आपत्ति दर्ज कराई थी, उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सार्वजनिक किया जाना एक गंभीर मुद्दा है। बता दें, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाले कॉलेजियम ने 19 जनवरी को पाँच अधिवक्ताओं को हाई कोर्ट के जजों के रूप में नियुक्त करने के अपने फैसले को दोहराया था। कॉलेजियम द्वारा इन वकीलों के नाम तीसरी बार सरकार के पास भेजे गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने इन नामों पर सरकार की आपत्ति को और अपने जवाब की पुनरावृत्ति को सार्वजनिक कर दिया था। इसमें सरकार की आपत्ति सौरभ कृपाल के नाम पर ज्यादा थी, जो कि समलैंगिक हैं और उनके साथी एक विदेशी नागरिक हैं। इसके बाद कानून मंत्री ने अपने बयान में कहा है कि गोपनीय रिपोर्टों का सार्वजनिक करना गंभीर चिंता का विषय है। मैं इस बारे में उचित समय आने पर बोलूंगा। यदि संबंधित अधिकारी जो गुप्त रूप से राष्ट्र के लिए काम कर रहा है तो दो बार सोचेगा कि उसकी रिपोर्ट को भी पब्लिक डोमेन में रखा जा सकता है और इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण के खिलाफ लगाए गए सनसनीखेज आरोपों की जांच के लिए बनाई गई कमेटी के चयन को लेकर अब विरोध करने वाले पहलवानों ने सवाल उठाए हैं। भारत की महिला पहलवान साक्षी मलिक ने समिति के गठन से पहले प्रदर्शन करने वाले पहलवानों से राय न लेने का आरोप लगाया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, हमें आश्वासन दिया गया था कि ओवरसाइट कमेटी के गठन से पहले हमसे परामर्श किया जाएगा। बड़े दुख की बात है कि इस कमेटी के गठन से पहले हमसे राय भी नहीं ली गई। साक्षी मलिक ने इस ट्वीट के साथ प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर को टैग किया है। बता दें, पिछले हफ्ते दिल्ली के जंतर मंतर पर महिला पहलवानों साक्षी मलिक और विनेश फोगाट के अलावा बजरंग पुनिया, दीपक पुनिया, रवि दहिया ने भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह पर कई गंभीर आरोप लगाते हुए धरना दिया था, जिसके बाद उनके आरोपों की जांच के लिए समिति बनाने के खेल मंत्रालय के ऐलान के बाद इन पहलवानों का धरना खत्म हुआ था। खेल मंत्रालय के द्वारा बनाई गई पांच लोगों की कमेटी में मैरी कॉम का अध्यक्ष बनाया गया है। ये कमेटी कुश्ती संघ का कामकाज भी देखेगी।
दिग्विजय सिंह के पुलवामा हमले और सर्जिकल स्ट्राइक पर दिए गए बयान से कांग्रेस पार्टी ने पूरी तरह से किनारा कर लिया है। Rahul Gandhi ने इस पर पार्टी के रुख को बिल्कुल स्पष्ट कर दिया। साथ ही कहा कि दिग्विजय सिंह ने बिल्कुल हास्यास्पद बात कही है। Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि दिग्विजय सिंह ने जो कहा है, मैं उससे सहमत नहीं हूँ। हमें अपनी सेना पर पूरा भरोसा है। अगर सेना कुछ करती है तो उसे सबूत पेश करने की ज़रूरत नहीं है। मैं व्यक्तिगत तौर पर उनकी कही गई बातों से पूरी तरह असहमत हूँ। इस दौरान जब पत्रकारों ने सवाल पूछा कि दिग्विजय सिंह ने पहले भी अपने बयान से पार्टी को मुश्किल में डाला है, लेकिन उनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया गया, इसके जवाब में Rahul Gandhi ने कहा कि कांग्रेस एक लोकतांत्रिक पार्टी है, ना कि तानाशाही वाली। उन्होंने इस मुद्दे पर विस्तार से बोलते हुए कहा, बातचीत की अनुमति देना हमारी पार्टी की संस्कृति में है और कभी-कभी जब ऐसी बातचीत होती है तो अतिवादी विचार रखने वाले लोग अपने विचार रखते हैं, लेकिन हमारी पार्टी में बातचीत होती है। बीजेपी और आरएसएस में कोई बातचीत नहीं होती। ये बस तय करते हैं कि यही होना है और उसके बाद कोई नहीं बात कर सकता। राहुल ने नोटबंदी का उदाहरण देते हुए कहा कि प्रधानमंत्री एक सुबह उठते हैं और कहते हैं कि हम नोटबंदी करने जा रहे हैं, ऐसे ही जीएसटी लागू करते हैं जो कि देश की रीढ़ को पूरी तरह से तोड़ देती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आप बातचीत नहीं कर रहे हैं। राहुल ने कहा कि हमें लगता है कि बातचीत बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन कभी-कभी जाहिर है हर बातचीत में ऐसे लोग होते हैं जो हास्यास्पद बातें कहते हैं और इस मामले में मुझे एक वरिष्ठ नेता के बारे में ये कहते हुए खेद है, लेकिन दिग्विजय सिंह जी ने एक हास्यास्पद बात कही है। Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गुलाम नबी आज़ाद पर तंज कसते हुए कहा कि उनकी पार्टी के नब्बे फीसदी नेता तो हमारे मंच पर बैठे थे। दरअसल Rahul Gandhi से जब पत्रकार ने सवाल पूछा कि उन्होंने पूर्व मंत्री चौधरी लाल सिंह, गुलाम नबी आज़ाद या बाकी क्षेत्रीय दलों को Bharat Jodo Yatra में तरजीह क्यों नहीं दी, इस पर Rahul Gandhi ने कहा कि वो पूर्व मंत्री लाल सिंह की भावनाओं की सराहना करते हैं, उन्होंने यात्रा का स्वागत किया। राहुल ने गुलाम नबी आज़ाद पर कहा कि गुलाम नबी आज़ाद के नब्बे फीसदी नेता तो उनकी पार्टी में हैं, वो मंच पर ही थे, बस उस तरफ सिर्फ गुलाम नबी आज़ाद ही रह गए हैं। इस दौरान राहुल ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा कि अगर उन्होंने किसी तरह से उन्हें कोई दुख पहुंचाया हो तो वो उसके लिए माफ़ी मांगते हैं। अंत में Rahul Gandhi ने कहा कि वो अच्छे आदमी हैं। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने गुजरात दंगों को लेकर बीबीसी की documentary india the modi question पर कहा कि सच को बाहर आने की बुरी आदत है। अगर आप हमारे धर्म ग्रंथों को पढ़ें, भगवत गीता या उपनिषद को पढ़ें, तो उसमें लिखा है कि सच को छुपाया नहीं जा सकता है। राहुल ने प्रेस वार्ता के दौरान एक पत्रकार के सवाल के जवाब में कहा कि आप बैन लगा सकते हैं, प्रेस को दबा सकते हैं, संस्थाओं को नियंत्रित कर सकते हैं, सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सच तो सच है, ये चमकता रहता है और सच को बाहर आने की बुरी आदत है। उन्होंने आगे कहा, आप चाहें कितना भी बैन लगा दें, लोगों को डराएं, लेकिन ये सब कुछ सच को बाहर आने से रोक नहीं सकता है।
पीएम मोदी और गुजरात के 2002 के दंगों पर बनी बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री का अमेरिका ने भी समर्थन नहीं किया है। उसने सारे मामले से करीने से जवाब दे दिया है। बीबीसी डॉक्यूमेंट्री पर अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नेड प्राइस से जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें डॉक्यूमेंट्री की जानकारी नहीं है, लेकिन अमेरिका और भारत के साझा मूल्यों के बारे में जानकारी है जो यूएस और भारत को दो जीवंत लोकतंत्र बनाते हैं। एक प्रेस ब्रीफिंग को संबोधित करते हुए प्राइस ने कहा, ऐसी कई वजहें हैं जो भारत के साथ अमेरिका की ग्लोबल रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करते हैं, जिसमें राजनीतिक, आर्थिक और असाधारण रूप से लोगों के बीच गहरे संबंध शामिल हैं। हम हर उस चीज़ को देखते हैं जो हमें एक साथ जोड़ती है और हम उन सभी तत्वों को मजबूत करने के लिए तत्पर हैं जो हमें एक साथ बांधते हैं। उन्होंने पत्रकार के सवाल के जवाब में कहा, मुझे इस डॉक्यूमेंट्री के बारे में पता नहीं जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। बता दें, इससे पहले ब्रिटिश पीएम ऋषि सुनक भी पीएम मोदी का बचाव कर चुके हैं। मालूम हो कि भारत सरकार ने इस डॉक्यूमेंट्री को भारत में बैन कर दिया है, लेकिन राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि इसकी जरूरत नहीं थी। मोदी सरकार को अपने संस्थानों पर भरोसा जताना चाहिए था और डॉक्यूमेंट्री को तवज्जो नहीं देनी चाहिए, क्योंकि उनको सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट तो मिल चुकी है। और दूसरी बात यह भी है कि इस डॉक्यूमेंट्री से बीजेपी को देश में चुनावी रूप से कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है। ये बीजेपी की राजनीति को सूट करती है। हालाँकि भारत के जी ट्वेंटी देशों के अध्यक्षता से पहले बीबीसी के द्वारा जारी की गई इस डॉक्यूमेंट्री का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मोदी की छवि पर सवाल उठाने से हो सकता है। हैदराबाद विश्वविद्यालय में बीबीसी की गुजरात दंगों को लेकर बनाई गई documentary India the Modi question को दिखाए जाने को लेकर नया विवाद हो गया और विश्वविद्यालय ने शिकायत के बाद जांच के आदेश दिए हैं। स्क्रीनिंग पर आपत्ति जताते हुए आरएसएस से जुड़े छात्रों के समूह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी एबीवीपी ने विश्वविद्यालय प्रशासन से शिकायत दर्ज कराई है और एक्शन लेने की मांग की। इसको लेकर विश्वविद्यालय की ओर से कहा गया कि प्रशासन ने कैंपस सुरक्षा विभाग से इसको लेकर विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। वहीं एबीपी की ओर से अभी पुलिस में शिकायत नहीं दी गई है। बता दें, जेएनयू में भी बीबीसी की इसी डॉक्यूमेंट्री को दिखाने के लिए कार्यक्रम रखने की बात सामने आई, लेकिन प्रशासन ने इस कार्यक्रम को रद्द करने का आदेश जारी कर दिया है। एमसीडी के मेयर का चुनाव आज मंगलवार भारी हंगामे के बाद फिर से टल गया। पीठासीन अधिकारी सत्या शर्मा ने कहा कि दोनों तरफ से नारेबाजी हो रही है, ऐसे में आगे की कार्रवाई नहीं चलाई जा सकती। इसके बाद उन्होंने सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया। एमसीडी सदन में मेयर चुनने से पहले मनोनीत पार्षदों और निर्वाचित पार्षदों को भारी सुरक्षा में शपथ दिलाई गई। इसके बाद मेयर का चुनाव होना था, लेकिन शपथ के बाद हंगामा शुरू हो गया। सदन की अध्यक्षता बीजेपी पार्षद सत्य शर्मा कर रहे थे, जिन्हें लेफ्टिनेंट गवर्नर वी के सक्सेना ने पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया था।
एमसीडी के मेयर का चुनाव टलने के बाद एमसीडी प्रभारी और आप नेता दुर्गेश पाठक ने कहा कि बीजेपी के पास संख्या नहीं है, इसलिए उन्होंने हाउस को स्थगित किया है। हमारे सभी पार्षद यहीं बैठे हैं, दम है तो आकर वोटिंग करवा लीजिए, दिल्ली की जनता के जनादेश का सम्मान करें। पाठक ने कहा कि आम आदमी पार्टी की मांग मेयर का चुनाव आज ही हो। इससे पहले बीजेपी सांसद हंसराज हंस ने कहा था कि आज बीजेपी का ही मेयर चुना जाएगा। दिल्ली नगर निगम के मेयर का चुनाव फिर से टाल दिए जाने को लेकर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने बीजेपी पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि बीजेपी पहले एमसीडी चुनाव से भागी, जनता ने चुनाव में हरा दिया, तो अब मेयर चुनाव से भाग रहे हैं। सिसोदिया ने आगे लिखा, भाजपा का मतलब है भागती जनता पार्टी। समाजवादी पार्टी के एमएलसी और पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ रामचरितमानस पर कथित तौर पर विवादित बयान देने के मामले में एफआईआर दर्ज कराई गई है। लखनऊ के हजरतगंज पुलिस स्टेशन में यह शिकायत ऐशबाग निवासी शिवेंद्र मिश्र ने दी। उनकी शिकायत पर पुलिस ने एक्शन लिया है। बिहार के बाद यूपी से मौर्य अकेले नेता हैं जिन्होंने इस मुद्दे पर बयान दिया था। बीजेपी की तरफ झुकाव दिखाने वाले सुहेलदेव पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने भी आज मंगलवार को स्वामी प्रसाद मौर्य पर कथित विवादित बयान के लिए हमला बोला था। उन्होंने मंगलवार को बस्ती में कहा कि अखिलेश यादव मौर्य को फौरन पार्टी से बाहर निकालें। बता दें, सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस पर विवादित टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था कि रामचरितमानस का कुछ हिस्सा आपत्तिजनक है, उस पर बैन लगना चाहिए। इसमें दलितों को, आदिवासियों को, पिछड़ों का अपमान किया गया है। उन्होंने कहा, ये सब बकवास है, ये तुलसीदास ने अपनी तारीफ और खुशी के लिए लिखा है। धर्म हो, हम उसका स्वागत करते हैं, पर धर्म के नाम पर गाली क्यों? दलित को, आदिवासियों को, पिछड़ों को जाति के नाम पर शूद्र कह करके क्यों गाली दे रहे हैं? क्या गाली देना धर्म है? शाहरुख खान की आने वाली फिल्म पठान ने देश में अब तक रिलीज हुई फिल्मों में एडवांस बुकिंग के दौरान टिकटें बेचने के मामले में नया रिकॉर्ड बना दिया। ये फिल्म देश में अब तक रिलीज हुई सारी फिल्मों में सबसे ज़्यादा एडवांस बुकिंग टिकटें बेचने वाली फिल्म हो गई। इसने बाहुबली टू फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 25 जनवरी को रिलीज हो रही फिल्म पठान की एडवांस बुकिंग में छह लाख तिरसठ हज़ार से ज़्यादा टिकटें अब तक बिक चुकी हैं। किसी हिंदी फिल्म की रिलीज से पहले एडवांस बुकिंग में बिकी अब तक की सबसे ज़्यादा टिकटें हैं। इससे पहले नंबर वन पर फिल्म बाहुबली टू रही है, जिसने रिलीज से पहले छः दशमलव पाँच शून्य लाख टिकटें बेची थी। बता दें, पठान फिल्म का काफ़ी विरोध भी हुआ है, लेकिन उसके बाद ये और चर्चा में आ गई। अब सबकी नज़र ओपनिंग पर और उसके बाद फिल्म की होने वाली कमाई पर है। अमेरिकी गन कल्चर अब उसी के लिए बड़ा खतरा बन गया है। अमेरिकी मीडिया ने मंगलवार को बताया है कि देश में शूटिंग की तीन घटनाओं में नौ लोगों की मौत हो गई है। अमेरिकी न्यूज़ चैनल सीएनएन के मुताबिक इस साल सिर्फ 24 दिनों में यूएस में कम से कम उनतालीस बड़े पैमाने पर शूटिंग की घटनाएँ हुई। ये आंकड़े चौंकाने वाले हैं। इसका मतलब है कि इस साल अमेरिका में पिछले साल की तुलना में अधिक सामूहिक गोलीबारी हुई है, जबकि 2023 का पहला महीना चल रहा है। Everytown research and policy report के अनुसार अमेरिका में बंदूक से हत्या की दर अन्य उच्च आय वाले देशों की तुलना में 26 गुना अधिक है और बंदूक से आत्महत्या की दर लगभग 12 गुना अधिक है। भारत और न्यूजीलैंड के बीच इंदौर में खेले जा रहे तीसरे एक दिवसीय मैच में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ पिचासी रनों का स्कोर खड़ा किया है। भारत की ओर से सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा और शुभमन गिल दोनों ने शतक जड़कर टीम के स्कोर को तीन सौ पिचासी तक पहुंचाया। शुभमन गिल और रोहित शर्मा ने शानदार शुरुआत करते हुए पहले विकेट के लिए 212 रनों की शानदार साझेदारी की। हालांकि शतक बनाते ही दोनों आउट हो गए। रोहित ने पिचासी गेंदों पर 101 रन बनाए, जिसमें 9 चौके और 6 छक्के लगाए। इसके अलावा शुभमन गिल ने 78 गेंदों पर शानदार 112 रन बनाए। गिल ने 13 चौके और 5 छक्के लगाए। इससे पहले न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी के लिए बुलाया था।
अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रह सकते हैं आप सत्य हिंदी के साथ। नमस्कार।